जय भैरव बाबा की। मेरे प्रिय दर्शकों, 2023 वृश्चिक राशि वालों आपके लिए कैसा रहने वाला है, इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपका स्वभाव कैसा होता है, दिखने में वृश्चिक राशि वाले कैसे होते हैं, इनका करियर कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, पढ़ाई इनकी कैसी रहेगी, ये सब मैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा सादर प्रणाम और मेरी ईश्वर से प्रार्थना है कि ईश्वर आपको बुराइयों से बचाए और अच्छाइयों के संपर्क में आपको रखे, आपके घर में सुख समृद्धि आए और खुशी आए और 2023 आपके लिए खुशियां भर लेकर आए, खुशियां लेकर आए। तो मेरे प्रिय दर्शकों, सबसे पहले शुरुआत करेंगे वृश्चिक राशि। देखिए, इस राशि के स्वामी मंगल है और इसका कारण से वृश्चिक राशि के जातकों के मुख पर तेज होता है और ये लोग थोड़े उग्र स्वभाव के होते हैं। इनके अंदर साहस की कोई कमी नहीं होती। ये लोग अपनी धुन के पक्के होते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों का स्वभाव थोड़ा खोजबीन करने वाला होता है। हर बात की तह तक जाना इनका स्वभाव होता है। वृश्चिक राशि के लोग स्वभाव से जिद्दी और तुरंत गुस्सा करने वाले होते हैं। ये भरोसेमंद दोस्त और वफादार जीवन साथी साबित होते हैं। वृश्चिक राशि वाले पूरी ऊर्जा, आत्मविश्वास और लगन के साथ अपना काम जो है करते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए 2023 में करियर कैसा रहने वाला है? देखिए, वर्ष के शुरुआत से ही महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लेने की सलाह दी जाती है। कार्य क्षेत्र में कोई परिवर्तन करने से पहले विचार करना आवश्यक आपको होगा। 17 जनवरी के बाद शनि की ढैया प्रारंभ हो रही है। वैसे या परेशान करने वाली नहीं होगी, फिर भी निर्णय सोच समझ कर लेने आपको चाहिए। देवगुरु बृहस्पति पूरे वर्ष आपके लिए सहायक रहेंगे। पहले तो अप्रैल तक आपके पंचम भाव में और उसके बाद छठे भाव में देवगुरु बृहस्पति का गोचर व्यापारिक प्रतिस्पर्धा में आपको सफलता प्रदान जो है करेगा। नौकरी पेशा जातकों के लिए वर्ष उत्तम रहेगा। नई नौकरी मिल सकती है। उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। सहकर्मी आपका सहयोग करेंगे। जो लोग नई नौकरी की तलाश में हैं सफल जो है जरूर होंगे। पारिवारिक जीवन 2023 में वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा रहेगा? देखिए, पारिवारिक दृष्टिकोण से वर्ष के शुरुआत से शनि का गोचर चौथे घर में होने से कुछ समस्याएं आपको रहेगी। माता का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, उनका विशेष ध्यान रखें आप। अगर कोई महत्वपूर्ण फैसले लेने हैं तो उन्हें कुछ समय के लिए टाल दें आप। संतान से संबंधित चिंताएं इस वर्ष दूर होगी। अगर उनकी उच्च शिक्षा के लिए प्रयास हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। कुछ जाने अनजाने शत्रु आपको परेशान करते रहेंगे। अप्रैल के बाद इससे में भी राहत आपको मिलती रहेगी।
2023 स्वास्थ्य संबंधित कैसा रहेगा वृश्चिक राशि वालों के लिए? देखिए, स्वास्थ्य के नजरिए से यह वर्ष राहु और केतु के गोचर के कारण स्वास्थ्य समेत कुछ परेशानियां आपको दे सकता है। शनि की ढैया भी मानसिक रूप से आपको वर्ष के आरंभ से ही कुछ परेशानियां करती है, परेशान कर सकती है। अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति का गोचर छठे भाव में होने से स्वास्थ्य समेत परेशानियां दूर होगी। इस वर्ष उदर रोग से संबंधित बीमारियां आपको परेशान कर सकती है, इसलिए खान पान में विशेष ध्यान रखना चाहिए। साथ ही निरंतर योग करते रहें जिससे कोई परेशानियां बड़ा रूप न ले। आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी 2023 में वृश्चिक राशि वालों के लिए? आर्थिक मामलों में यह वर्ष बेहतर साबित होने वाला है। पूर्व में किए गए निवेश का फायदा इस वर्ष आपको मिलेगा। अगर कोई प्रॉपर्टी या मकान खरीदने का सोच रहे हैं तो सौ राशि के शनि आपके लिए सहायक सिद्ध होगा। इस साल अंचल संपत्ति में वृद्धि के योग दिखाई देते हैं और आमदनी का स्तर भी बढ़ने के योग नजर आ रहे हैं, किंतु कहीं पर नया निवेश सोच समझ कर ही करें, अन्यथा हानि आपको हो सकती है। परीक्षा प्रतियोगिता शिक्षा के क्षेत्र में इस वर्ष छात्रों के लिए अच्छा वर्ष साबित होगा। अगर किसी बड़े संस्थान में दाखिले का मन बना रहे हैं आप तो अप्रैल के पूर्व आपकी इच्छा पूरी हो सकती है। शनि की ढैया कुछ मानसिक रूप से एकाग्रता में कमी लाएगी, किंतु देवगुरु बृहस्पति इस स्थिति को संभाले रहेंगे। आपको अपनी पढ़ाई में अधिक मेहनत करने की जरूरत होगी और अनावश्यक कार्यों में समय समय कम बिताने की सलाह दी जाती है आपको। 2023 में वृश्चिक राशि वालों के लिए कौन सा उपाय सही रहेगा? अगर ये वर्ष भर ये उपाय करें तो इनका साल जो है अच्छा जाएगा। देखिए, वर्ष के शुरुआत में श्री हनुमान जी की पूजा दर्शन करें और मंगलवार को हनुमान चालीसा का पाठ वर्ष भर आप करते रहें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शनिवार को सरसों के तेल का दीपक पीपल के पेड़ के नीचे जलाए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपको एक मंत्र दे, देने जा रहा हूँ, ये हनुमान जी का मंत्र है और बहुत ही सिद्ध मंत्र है। इस मंत्र का आप जाप जरूर कीजिए, आपके लिए बहुत ही कारगर सिद्ध रहेगा। मंत्र यह है, दीन दयाल वृंद समारी हर नाथ मम संकट वारी। दोबारा सुन लीजिए, दीन दयाल वृंद समारी हर नाथ मम संकट वारी। बारह बार या इक्कीस बार इस मंत्र का आपको जाप करना है, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हनुमान जी की कृपा आप पर बनी रहेगी, आपके परिवार पर बनी रहेगी। तो मेरे प्रिय दर्शकों, हर वीडियो में आपके लिए विशेष उपाय लेकर आता हूँ, एक छोटी सी वीडियो लेकर आता हूँ उपाय की, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कुंडली विश्लेषण के लिए यदि आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। मैं कोशिश करूंगा आपकी कुंडली का अच्छी तरह एनालाइज कर कर आपकी कुंडली के अनुसार आपको कुछ सरल उपाय बताऊं, रतन के बारे में बताऊं, रुद्राक्ष के बारे में बताऊं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय भैरव बाबा की।